बड़ी खबर गुरुग्राम से आ रही है जहां 6 साल के बच्चे की स्विमिंग पूल में डूबने से मौत हो गए बच्चे की स्विमिंग पूल से बड़े लोगों के स्विमिंग पूल में ये बच्चा चला गया लेकिन ना तो घरवालों को इसकी भनक लगी और ना ही वहां मौजूद लाइफ गार्ड को आरो किया है कि गार्ड मुबाइल में बिजी था जिसकी वजह से यह लापरवाही हुई मामला गुरुग्राम के पार्ट सिरीन सुसाइटी का है हिरानी की बात यह है कि इस हाइफाइ सुसाइटी में सुसी टीवी से लेका सुरक्षा के तमाम उतिजाम है लेकिन छे साल का बच्चा इंदिजामों के बावजूद सुमिंग पूल तक गया और वहां पर दूब गया किसी को कुछ मालूम नहीं चला अब पुलिस मामले की जांच कर रही है किसकी लापरवाही है किसकी परतार की जा रही है कि तीन या चार लाइवगार्ट है उनकी होते होने के बावजूद भी यह गटना गटी है तो आप इमेजन कर सकते हो कि किस तरह की लापरवाई से काम होता है इस सोसाइटी में अंडर दे गाइडेंस और मिस्स गाइडेंस ओफ बीपीटीपी प्राइवेट लिमिटेड लाइटली हमारे साथ खेल रहे हैं मतलब इतना लाइट मैनेजमेंट मैंने अपने जियों में आज तक नहीं देखा मदब बच्चा छोटे पूल से बड़े पूल में आ गया उसके बाद बच्चे को किसे ने देखा नहीं चाचार पांसपा सेक्योटी का लाइफ गार्ड यहां पर बैठे हैं किसे ने देखा नहीं बच्चा वहां डूब रहे हैं बच्चा डूबने के बाद बच्चे ने दस से बारा में फ्लोट किया है तीन दस्वीरें आपके सामने हैं पॉष्ट सोसाइटी गुरगाओं की जहां पर यह हाथसा हुआ है बच्चों के पूल से बड़े के पूल तक पहुँचा तब किसी ने नोटिस नहीं किया उसके बाद यह बच्चा डूबता रहा तब ही भी किसी को मालूम नहीं चला इसकी जिम्मेदारी नहीं है कि वो इस तरीके से मॉनिटर करें वॉच करें लोगों की सुरक्षा के साथ यहां पर खिलवार हो रहा है यही सोसाइटी वाले भी आरोप लगा रहे है छे साल का बच्चा डूब कर इसकी सुमिंग पूल में मौत हो गई लाफरवाई का यह पूरा मामला गुरगराम की एक पॉच सुसाइटी का है जिसमें इस मासूम की डूबने के कारण मौत हो गई